फरीदाबाद में रोटी और पानी को लेकर दो भाईयों में इसकदर जगड़ा हो गया कि बड़े भाई ने चाकू मार कर छोटे भाई की हत्या कर डाली जिहां ये घटना खेड़ी पुल के पास भारत कॉलनी की है जहां इस घटना के बाद संसनी फैली हुई है दरसल बीती रात करीब 9 बजे दोनों भाई खाना खाने के लिए बैठे थे लेकिन इस दोरान रोटी और पानी को लेकर दोनों भाईयों में बहस चुरू हो गई और देखते ही देखते कास उनी जगड़े में तब्दील हो गई हाला कि दोनों भाईयों की बीच जगडा होता देख माने बीच पचाओ भी किया लेकिन इसी दोरान बड़े भाई ने छोटे पर चाकू से हमला कर दिया जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया बताय जा रहा है कि घटना के बाद घायल को तुरंत अस्पताल में भरती कराया गया जहां इलाज के दोरान उसकी मौत हो गई दियो तो वाने पयाप इमान लियो ए तो क्या भी जिंदा है और कुछ हो रात कोई कतम है गो तो फुटल ले गया वही लास ना में लई मोई ठाने में किस लिए आया है अधि ग के बादिक ले चाने में तो जाने में लो बढ़ती नाय करें के अ कृटी कराया यह जो कहरा में तो भाइया जिन्न है दौनों ने पी रखी धारू ने पी रखी है वहन की कोई का लुन एक लंबर गली में है उधर इस घटना के संबंध में पुलिस का कहना है कि अभी तक उनके पास परिवार की कोई शिकायत नहीं आई है जैसे ही शिकायत मिलेगी उसी के आधार पर केस दर्ज कर आगामी कारवाई की जाएगी बता दें कि जिस वक्त दोनों भाईयों में रोटी को लेकर जगडा हुआ उस वक्त दोनों भाई शराब के नशे में धुत थे हालांकि पिडित मा का कहना है कि छोटे भाई ने खुद को चाकु मार कर घायल किया था लेकिन इस बात में कितनी सचाई है वो तो पुलिस चानवीन के बाद ही सामने आएगी फरीदाबाद से अनिल राठी पंजाब केसरेटी वे हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद